हलो दोस्तों अरातदयरस अटेमी के यूट्व चनल में आप सभी का स्वागत है удostos राजस्तान में आयूजित ग्राम विकास यानि की में परिक्षा होगी उसका जो सहलेबस है उस सहलेबस के अनुसार अपन विश्व के बुग्गोल के जो जो टोपिक हैं उन सभी टोपिकों के अपन करमवाईज टोप अती महतोपून प्रस्न है वो पढ़ेंगे आज अपना पहला नंबर का चेप्टर है जिसका नाम है अकसा 500 देशांतर रेखाओं से समंदीत आज मैं आपको टोप 100 प्रस्न बताने वाला हूं यह प्रस्न 2022 तक विबिन परिक्षाओं में पूछे गए प्रस्न है और वीडियो की परिक्षा के लिए दोस्तों यह अमरित है परिक्षा में जाने से पहले इन प्रस्नों को जरूर पढ इसमें देखिए निमनलिकित में से किस मासागर से होकर जीरो डिग्री देशांतर रेखा गुजरती है दोस्तों जीरो डिग्री देशांतर रेखा कौन से मासागर से होकर गुजरती है यह अपने को यहां पर बताना है दो दोस्तों यहां पर देखे सीधा सम आपको बता द ये दोस्तो आरक्टिक मासागर, अटलांटिक मासागर और दक्षनी मासागर से होकर गुजरती है अब यहाँ पर देखिए, ओप्षन में अटलांटिक मासागर दे रखा है इसलिए अपना C नमबर का जो ओप्षन है वो इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा सेकिंड नमबर का प्रेशन है, इसमें देखिए, निम्नलिकित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है कौन सा कथन इसमें सत्य नहीं है, वो अपने को यहाँ पर बताना है देखिए, देशांतर रेखाएं, वर्त का निर्मान करती है देशांतर रेखाएं वर्थ का निर्मान करती है ये गलत हो जाएगा दोस्तों इसमें मैं आपको बता दूँ कि दोस्तों देशांतर रेखाएं ये अर्द वर्थ का निर्मान करती है न की वर्थ का निर्मान ठीक है तो यहाँ पे पहला क्यूसन ही पहला ओप्सन ही क्या हो ज होती है बिल्कुल सही है अक्सांस वह देशांतर रेखाएं कालपनिक रेखाएं होती है यह भी बिल्कुल सही है यहां पर इस प्रेस्ट का राइट आंसर क्या हो जाएगा ए नमबर का उप्षन बिल्कुल सही उतर क्योंकि यह सत्य है तीन नमबर का प्रेस्ट है जीरो डिग तो यहाँ पर अपना इसमें सही उतर डी नंबर का जो अप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा इसमें आगे देखिए चार नंबर का प्रेस ने निमनलिकित में से कौन सा कथन एसते हैं कौन सा कथन अपना इसमें ऐसते हैं वो अपने को यहाँ पर बताना है देखिए सबसे लंबी अकसांस रेखा जीरो डिगरी अकसांस रेखा है बिल्कुल सही है दोस्तों दूसरा देखिए सबसे लंबी देशांतर रेखा जीरो डिगरी देशांतर रेखा है यह गलत हो जाए यहां पर B number का option right answer हो जाएगा क्योंकि यह ऐसत्य है तीसरा option देखिए इसमें 0 degree देशांतर रेखा अंतराष्टिय समय रेखा है बिल्कुल सही है 0 degree अक्सांस रेखा अंतराष्टिय तिथी रेखा नहीं है यह भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है B number option इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा पांच नमबर का प्रस्टिय तिथी रेखा के समंद में कौन सा कथन ऐसते है वो अपने को यहां पर बताना है देखिए दोस्तों इसमें इसे 180 degree पस्मी देशांतर रेखा का जाता है बिल्कुल सही है दोस्तों यह रेखा प्रसांत महसागर से होकर गुजरती है यह भी बिल्कुल सही है इसे कालपनिक रूप से चार बार मोड़ा गया है यह भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है और देखिए इसे 0 degree देशांतर रेखा भी कहा जाता है यह गलत हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर माँ आपको बता दूँ देखिए जो 0 degree जो देशांतर रेखा है वो इसे नहीं का जाता अंतराष्टे तिथी रेखा को यह आप सभी को पता होगा यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर डी नंबर का जो अप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएग ठीक है आगे देखिए इसमें 6 नंबर का प्रेशन है अंतराष्टे तिथी रेखा किस जल्चंदी से उकर गुजरती है अंतराष्टे तिथी रेखा कौन सी जल्चंदी से उकर गुजरती है तो दोस्तो मैं आपको बता दूँ अंतराष्टे तिथी रेखा है यह आरक्टि इसमें सात नमबर का प्रशन देखे अंतराष्टिये समयरेखा कहां से उकर गुजरती है इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा वो है दोरान कब किया गया बताए एनतराश्टिय तिथी रेखा का जो निर्दारन है ये international meridian conference के दोरान कब किया गया इसका बिल्कुल सहितर हो जाएगा वो है दोस्तों ranging 84 में यानि कि इसका जो निर्दारन है ये ranging 84 इस्वी में किया गया था यहाँ पर इसमें A number का option बिल्कुल सही उतर देखिए सारे person देखोगे तब ही आपको समझ में आएगा यह और विश्व का भुगोल है वो सबसे महतोपून टोपिक माना जाता है सारे के सारे complete मैं आपको टोपिक करवाऊंगा बस सर्त यही है मेरे साथ में चलना है आपको देखिए नो नंबर का प्रेस ने निमनलिकित में से कौन सा कथन ऐसते है निमनलिकित में से कौन सा कथन इसमें ऐसते है वो अपने को यहाँ पर बताना है दोस्तो देखिए दो देसांतर रेखाओं के मद्दे चार मिनट का अंतर होता है बिलकुल सही है दो देसांतर रेखाओं के मद्दे दूरी 111.32 किलो मिटर होती है वो मद्दे रेखाओं पर बिलकुल सही है दोस्तो ये तीसरा देखिए इसमें दो अकसान सरेखाओं के मद्दे दूरी 111 किलोमेटर होती है ये भी दोस्तो इसमें क्या है? बिल्कुल सही है और देखिए दोस्तो इसमें दो अकसान सरेखाओं के मद्दे का इस्तान गोरे नाम से जाना जाता है ये गलत हो जाएगा दोस्तों दो अकसांस रेखाओं के मद्दे नहीं दो देसांतर रेखाओं के मद्दे के इस्तान को गोरे के नाम से जाना जाता है इसलिए अपना D-Number का जो अप्षन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखिए दस नमबर का प्रेस ने निमनलिकित में से कौन सा युग में सही सुमेलित नहीं है बताए कौन सा युग में सही सुमेलित नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है देखिए दोस्तों यहाँ पर एक तरफ अकसांस रेखा है दूसरी तरफ द्वीप है अपन ताइवान दीप से होकर गुजरती है तो यहां पे ताइवान बिल्कुल सही है आगे देखिए मकर रेखा मकर रेखा अफरीका मादीप के देश मेडा गासकर से होकर गुजरती है तो यह भी बिल्कुल बिल्कुल सही है यहां पे आरक्टिक रेखा आरक्टिक रेखा दोस्तो बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए ग्यारा नमबर का प्रेस ने है निमनलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है तो कौन सा सुमेलित नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है एक तरफ अकसान सरेका है दूसरी तरफ देश है देखे बूमदे रेखा दोस्तों बूमदे रेखा मैंने भी आपको बताया कि यह दकसनी अमेरिका महादीब के एकवडेर कोलंबिया और बराजील देश से होकर गुजरती है ठीक है तो यहाँ पर यह बिल्कुल सही है करक रेखा है यह दोस्तों उत्री अमेरिका के दोस्तों उत्री अमेरिका अफरीका और एसिया मादीब से होकर गुजरती है यह दोस्तों यहाँ पर देखे लीबिया भारत साओधियर अरब यह दे रखा है यह भी बिल्कुल सही दे रखा है यहाँ पर क्या दे रखा है यह दोस्तों इसमें क्या दे रखा है गलत दे रखा है दोस्तों यहाँ पर अपना इसमें सही उतर क्या हो जाएगा वो है सी नंबर का जो उप्षन है वो इसका बिल्कुल सही उतर मेडागास कर दे रखा है इदर ये बिल्कुल सही है बाकि और इसमें गलत दे रखा है ठीक है जांबिया और ब्राजिल आगे देखे आरक्टिक रेखा ये कनाडा नार्वे स्वीडन दे रखा है ये बिल्कुल सही है तो यहां पर अपना इसमें सी नंबर का उप्षन राइट आंसर हो जाएगा इसमें ठीक है नेक्स्ट आगे देखे बारा नंबर का प्रसन है निमनलिकित में से कौन सा कथन आइस अत्ते हैं वो अपने को यहां पर बताना है दोस्तों लंबाई समान नहीं होती और यहां पर जो देसांतर रेखाओं की जो लंबाई है वो समान होती है तो यहां पर पहला नंबर का ऑप्शन ही अपना राइट आंसर हो जाएगा क्यों कि यह ऐसात्ते दे रखा है यहाँ पर एक बिंदू के रूप में मिल जाती है बिल्कुल सही है देशांतर रेखाओं की कुल संक्या 360 होती है यह भी बिल्कुल सही है एक बिल्कुल सही है आगे देखे संपून पर्त्वी को कितने समय कटी बंदों में बाटा गया है संपून पर्त्वी को कितने समय कटी बंदों में बाटा गया है अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों देखे संपून पर्त्वी को 24 समय कटी बंदों में बाटा गया है यहाँ पर अपना इसमें सही उतर हो जाएगा वो है डी नंबर का जो अप्शन है वो इसका हमें कटी बंद है टोटल कितने हो गए 24 हो गए यहाँ पर डी नमबर उप्शन बिल्कुल सही चोदर नमबर का प्रेशन इसमें देखे निमनली कितमें से किस देश से मकर रेखा नहीं गुजरती है बताए कौन से देश से मकर रेखा नहीं गुजरती राइट आंसर हो अगे देखे किस महादीब के मद्दे से ओकर भूमद्दे रेखा करक रेखा वा मकर रेखा गुजरती है बताए कौन से महादीब के मद्दे से भूमद्दे रेखा करक रेखा और मकर रेखा गुजरती है अपना इसमें सही उतर हो जाएगा वो है दोस्तों अफरीका महाद रन क्या है देखें कोन सा सई सुमेलित यह तिरोटेश डिग्री रिखा को विशेट रिखा की जानते हैं बढल कुल सही है 29 चांसफ डिग्री रिखा को ला है जो कि आरक्टच रिखा दे रखा है दोस्तों साड़े चांसट डिगरी उत्री अक्सांस रेखा को आरक्टिक रेखा साड़े यहां पे देखे साड़े चांसट डिगरी दक्षनी अक्सांस रेखा है इसको दोस्तों अटांटिक रेखा के नाम से जाना जाता है ठीक है और अगर यहां पे साड़े चांसट डिगरी उत्री अक्सांस रेखा होता तो यह आरक्टिक रेखा बिल्कुल सही थी लेकिन यहां पे दक्षनी अक्सांस दे रखा है इसलिए यहाँ पे अटांटिक रेखा आना चीए था ठीक है और दे रखा आरक्टिक रेखा है तो यहाँ पर D नंबर का ओप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा 17 नंबर का प्रसन इसमें देखे यदि 40 डिगरी पूर्वी देशांतर रेखा पर दो पर के दो बज़े हैं तब 40 डिगरी पस्मी देशांतर रेखा पर उसी समय कितना बज़ा होगा तो उसी समय कितना बज़ा होगा वो अपने को यहाँ पर बताना है दोस्तों यहाँ पर दे जाएगा दोस्तो 80 degree का जाएगा इसमें ठीक है और आप सभी को पता है कि एक रेखा के मद्दे चार मिनट का अंतर होता है ठीक है तो यहां पर 80 को 4 से multiply किया तो दोस्तो कितना आ गया 320 मिनट आ गया कितनी 320 मिनट अब दोस्तों यहां पर देखिए 320 मिनट मतलब 5 गंटे 20 है वो अपने को क्या करना है दोस्तों इसमें यहां पर देखिए 2 बजे है ठीक है तो अपने को यहां पर क्या करना है कि इसमें गटाएंगे ठीक है क्या करेंगे गटाएंगे 2 बजे में से अपने 5 गंटे और 20 मिनट गटाएंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा आठ बज कर 40 मिनट इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नमबर उप्शन बिल्कुल सही आगे देखिए अंतराष्टिय समय रेखा कहलाती है तो दोस्तों यह क्या कहलाती है यह तो मैंने अभी आपको बताया था दोस्तों अंतराष्टिय जो समय रेखा है यह 0 डिग्री देशांतर कहला यहाँ पर डी नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर आगे देखिए गुनिस नमबर का प्रेश्ट ने अकसांस रेखाओं की कुल संक्या कितनी है अकसांस रेखाओं की कुल संक्या 181 होती है कितनी होती है 181 होती है यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर ए नमबर उप् हैं तब 70 डिग्री पूर्वी देशांतर पर उसी समय कितना बजा होगा इन दोनों को पलस कर दीजिए 70 और 30 कितने होते हैं सो अब सो को 4 से मल्टिप्लाई करेंगे दोस्तों तो देखिए कितना जाएगा 400 मिनट अब दोस्तों यहां पर 400 मिनट आ गया अब इसमें अपने को क्या करना है कि 60 का भाग देना है तो कितना जाएगा 6 गंटे और 40 मिनट आ जाएगा ठीक है 6 गंटे और 40 मिनट अब यहां पर 10 बजे हैं तो 10 बजने में सोरी 10 बजे हैं तो अपने को इसमें 6 गंटे और 40 मिनट और जोड़ना है तो कितना हो जाएगा 4 बज कर 40 मिनट होगा समय तो यहां पर अपना इसमें सही उतर हो जाएगा वो है उसी दिन साम 4 बज कर 40 मिनट इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नमबर उप्शन बिलकुल सही 21 नमबर का प्रेस ने इसमें देखे किसी एक सन निमनलिकित नगरों में से किस एक नगर की गड़ी का समय अन्य तीन नगरों के गड़ियों के समयों के समान नहीं होता है बताइए किसी एक सन निमनलिकित नगरों में से किस एक नगर की गड़ी का समय अन्य तीन नगरों के गड़ियों के समयों के समय नहीं होता अपना इसमें राइट अंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें आदिस अबाबा इथोपिया तो यहाँ पर इसमें डी नमबर का जो अप्सन है वो इसका बिलकुल सही उत्रो जाएगा आदिस अबाबा इथोपिया ठीक है नेक्स्ट आगे देखिए 22 नमबर का प्रेस निमनलिकित कतनों पर विचार कीजिए अपने को बताना है कि इन में से कौन सा सही है ठीक है दूसरे को समकोन पर काटती है ये भी बिलकुल सही है कनडा देश में पांच समय कटी बंद है बिलकुल सही है तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीनोई कतन है वो सत्ते है यहाँ पर डी नमबर का ओप्सन बिलकुल सही उत्रो नेक्स्ट 23 नमबर का यूरोप महादीब को कितने समय कटी बंदों में बाटा गया है यूरोप महादीब को दोस्तों तीन समय कटी बंदों में बाटा गया है मैंने आपको बताया था दोस्तों देखिए USA को चार समय कटी बंद में कनडा को पांच समय कटी बंद में रूस को ग्यारा समय कटी बं में और यूरोप को तीन समय कटी बंद में बाटा गया है यहां पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नमबर ऑप्शन सही उतर तीन नेक्स्ट चोबिस नमबर का प्रस्थन है इसमें देखिए निमनलिकित कत्नों पर विचार कीजिए यहां पर देखिए बूमद् देखिए व्यास की कौल लंबाइ बारह हजार साथ निमनलिकित कतनों पर विचार कीजिए निमनलिकित कत्नों पर अपने को क्या करना है विचार करना है देखिए गलोप पर जीरो डिगरी भूमद्धे रेखा से 30 डिगरी दक्षनी %100 के मद्धे के चित्र उच अकसांस ये चित्र कहा जाता है ये दोस्तो अपना इसमें गलत हो जाएगा देखे जीरो डिगरी से 30 degree axans को दोस्तो इसे 9 axans कहा जाता है ठीक है? 9 axans कहा जाता है उच axans यह नहीं 9 axans कहा जाता है आगे देखें गलोब पर 30-60 degree उत्री वे दक्षनी axans के मद्दे की छितर मद्दे का जो छितर है 9 axans से छितर कहा जाता है यह गलत हो जाएगा वो इसमें गलत है नहीं तो पहला सही है और नहीं दूसरा सही है तो यहां पर D number का option बिल्कुल सही उतर हो जाएगा इसमें 26 number का प्रेस ने निमनलिकित कतनों पर विचार कीजिए निमनलिकित कतनों पर अपने को विचार करना है अपने को बताना है कि कौन सा इसमें सही है तीक है देखिए किसी देखिए किसी विशेश इस्तान का समय सारे देश में माना जाए वहें उस देश का परमानिक समय यानि कि standard time कहलाता है बिल्कुल सही है दोस्तो आगे देखिए भारत का सुरी भारत के परमानिक समय रेखा का जो निर्दारन है वो साड़े 82 डिगरी पूर्वी देशांतर का समय कहलाता है बिल्कुल सभी है तो यहांपर दोनों ही कतन है वो इसमें सत्य है तीक है तो इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा वह है C number का option बिल्कुल सही C number का option right answer हो जा है तर अंसर सी नंबर भ्रू को पुल सही उतर हुछाiell देख और इए पुर्णोज भीचार करे देखें के लिए उटेख़े इसार साइट लगो चोड़ी हैłość राइट पर सार्वादिक फॉडी निव बिल्कुल सही है इसमें आगे देखे देखे दोस्तों इसमें देखे पर्थवी को चोबीस समय कटी बंदों में बाटा गया है ये भी दोस्तों इसमें क्या है बिल्कुल सही है तो यहां पर दोनों ही सही है C-number का option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखे गुंड-20 number का प्रेसन निमनलिकित कतनों पर विचार कीजिये निमनलिकित कतनों पर अपने को यहाँ पर क्या करना है विचार करना है देखिए दोस्तों यहाँ पे व्रहत-वर्त में वर्त होते हैं जो पर्त्वी या गलोब को दो समान भागों में भी बाजित करते हैं वर्त वर्तों की कुल संक्या 181 है बिल्कल सही है वर्त वर्त के बारे में सरो परतम जानकारी हिपारकस ने दी बिल्कल सही है चोथा देखिए इसमें अक्सांस्व देशांतर रेखाओं के सरो पर थम जानकरी हिपारकस ने दी थी यह भी बिल्कुल सही है यहाँ पर अपना इसमें सही उत्तर हो जाएगा इसमें चारोई कतन है वो सत्य है D नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा इसमें आगे देखिए तीस नमबर का प्रेस ने निमनलिकित कतनों पर विचार कीजिए निमनलिकित कतनों पर अपने को यहाँ पर क्या करना है विचार करना है देखिए बताना है कौन सा कथन इसमें सत्य है देखिए एक समय कटी बंद में कुल पंदरह देशांतर रेखाएं होती है बिल्कुल सही है दोस्तों कुल पंदरह देशांतर रेखाएं होती है आगे देखिए परतेक इस्तान पर अपने देशांतर के अनुसार जो समय होता है वहें वहाँ का इस्तानिय समय होता है, बिल्कुल सही है, तीसरा देखिए, इस्तानिय समय का सम्मध मद्य काले इन सूरिय की उचाई से है, बिल्कुल सही है दोस्तों, इसमें तीनों ही कतन है, वो बिल्कुल सही है, इसलिए इस प्रेस्टिंग का राइट आंसर, ए नंबर का option बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए 31 नंबर का प्रेशन है निमनलिखित कतनों पर विचार कीजिए दोस्तों निमनलिखित कतनों पर अपने को क्या करना है विचार करना है यहां पर देखिए दोस्तों कनाडा देश में पांच समय कटी बंदों में बाटा हुआ ह यहां पर option में 6 दे रखा है इसलिए यह पहला नंबर का option गलत हो जाएगा दूसरा देखिए समय कटी बंद विश्वत रेखा पर सबसे अधिक चोड़े होते हैं तथा दुर्वों की और वे सकड़े होते जाते बिल्कुल सही है तीसरा देखिए यूरोप महादीब को तीन समय कटी बंदों में बाटा गया है बिल्कुल सही है यहां पर दूसरा और तीसरा कतन सत्य है बाकी पहला इसमें गलत दे रखा है यहां पर इस प्रेशन का राइट आंसर बी नंबर का जो option है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखिए दोस्तों अपना इ इस प्रेशन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें कौन सा तो वह है 21 जून को 21 जून को तो यहां पर इसमें डी नंबर का जो option है वो राइट आंसर हो जाएगा तेटीस नंबर का प्रेशन इसमें देखिए निमनलिकित में से किस तिती पर दक्षनी क इतर ठीक है 21 दिसंबर आगे देखे पर्तवी की सितीज के समान तर घिराव करने वाली काल्पनिक रेखाएं क्या कलाती है इसका राइट आंसर हो जाएगा उसे अकसांस कहते हैं ए नंबर का option बिल्कुल सही अकसांस आगे देखे निमन कत्मों पर विचार कीजिए दोस्तो निमन कत्नों पर अपने को यहां पर क्या करना है विचार करना है कि कौन सा कत्न है वो इसमें सत्ते है देखे दोस्तों इसमें सिर्फ एक ही सही है उत्री कनाड़ा में एक प्राय दीप में है बिल्कुल सही है यहां पर दूसरा नंबर का कत्न है वो सही है और बाकी इसमें पहला और तीसरा गलत है यहाँ पर इसमें right answer हो जाएगा D number का जो option है वो इसका बिलकुल सही उतर है 37 number का प्रेशन है इसमें देखे उत्री गोलार्थ के संदर्ब में निम्न कतनों में से कौन सा सही है उत्री गोलार्थ के समंद में 21 मार्च को होता है बिलकुल सही है उत्र एनात 22 दिसंबर को होता है यह भी बिलकुल सही है और बाकी इसमें देखे यह दोनों गलत दे रखे है इसमें पहला और दूसरा है वो इसमें सत्य है तो यहाँ पर इसमें B number का जो option है वो इसका right answer हो जाएगा अगे देखे एक ही कोणा अत्मक दूरी वाले सत्तानों को मिलाने वाली रेखा कहलाती है तो वो क्या कहलाती है दोस्तों वो कहलाती है aksan's रेखा तो यहाँ पर B number option बिलकुल सही है जो जो भूमद्दे रेखा से मापी जाती है यहां पर बी नंबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा गुंचालिस नंबर प्रेशन इसमें देखे एक इस्तान जो सही अक्सांस ये इस्तती हो सकती है वह है बताइए गुंचालिस नंबर का प्रेशन है इसमें दे आगे देखे निमनली खित में से कोंसा एक गलोब पर व्रहत वरत नहीं है इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें साथ डिग्री उत्तर अक्सांस रिखा तो यहां पर अपना डी नंबर उप्सन बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा आगे देखें देखिए चालिश डिग्री नौर्थ अक्सांस किस किस के बीच सिमांग कन करता है तो ये अमेरिका और कनाडा के बीच में सिमांग कन करता है यहाँपर डी नंबर का उप्षन बिल्कुल सही उतर हो जायेगा बियाली इस नमबर का प्रेस नहीं इसमें देखे जिस अक्सांस पर वार्षिक तापांतर नियून्तम होता है वहें कौन सा है बताइए इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो भूमत देरेखा पर वार्षिक तापांतर है वो नियून्तम होता है ए नमबर उप्शन बिल्कुल सही आगे देखें निम्न लिखित में से कौन सा एक सुदूर दक्षिंड अक्षांस परिस्तित है इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तो चिली यहांपर सी नंबर का ओप्षन विस्वत रखा तो यहां पर C number option बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखे विश्वत पर एक दिन की आउदी बताइए विश्वत रेखा पर एक दिन की आउदी दोस्तों ये होती है बारा गंटे की तो यहाँ पर B number का option बिल्कुल सही उतर बारा गंटे की आगे देखे परधान यामोतर दूर्ववर्तिय तथा विशुवत भूमद्य रेखा का परतिछेदन बिंदू अवस्तित है बताईए परधान यामोतर तथा विशुवत रेखा का परतिछेदन बिंदू अवस्तित है तो दोस्तों ये कहां पर अवस्तित है ये इस्तित है ब बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा अंद माहसागर में, next आगे देखे विश्वत रेखा किस देश से उकर गुजरती है, विश्वत रेखा कौन से देश से उकर गुजरती है, इसका right answer हो जाएगा, वो है दोस्तो इसमें 40,000 किलोमेटर तो यहाँ पर C नमबर का उप्शन बिल्कुल सही निमनलिकित नगरों में से कौन सा एक भूमदे रेखा के सरवादिक निकट है तो कौन सा एक भूमदे रेखा के सरवादिक निकट है इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तो अपना इसमें कौन सा तो वो है सिंगापूर तो यहाँ पर डी नमबर का ओप्सन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सिंगापूर यहाँ पर ए नमबर ओप्सन बिल्कुल सही बावन नमबर का प्रस्न है भूमदे रेखा गुजरती है तो दोस्तो कहां से गुजरती है भूमदे रेखा सही उत्तर हो जाएगा इसमें वो है केन्या से ओकर गुजरती है दोस्तो यह सी नमबर ओप्सन बिल्कुल सही तरेपन प्रेस ने भुमते रेखा निमना लिखत मीसे किस देश से हो कर לא खुजरती तो बताइए कोंशे कर बुमते रे लुकुल सही नेक्स्ट कमउभा निमना लिकित समुओं मेंसे किस एक के देशों में से भूमदे रेखा गुजरती है बताएए कौन से एक के देशों में से भूमदे रेखा गुजरती है यहाँ पर अपना इसमें सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तो कोलंबिया केन्या और इंडोनेसिया ये इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा बी नमबर उप्सन बिल्कुल सही नेक्स्ट निमनलिकित नगरों में से कौन दूरतम उत्तर में अवस्तित है इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो रॉम तो यहाँ पर डी नमबर का उप्सन बिल्कुल सही रॉम आगे देखिए अकसान से भूप्रष्ट पर भूमद्रेखा के उत्तर या दक्सिन एक बिंदू की कोणी दूरी है जो जो दोस्तो भूमद्रेखा से मापी जाती है तो यहाँ पर अपना बी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा नेक्स्ट करकरेखा नहीं गुजरती बताए करकरेखा कहां से ओकर नहीं गुजरती तो दोस्तो करकरेखा है वो मिसर से ओकर गुजरती है भारत से ओकर गुजरती है मैंमार से ओकर गुजरती है लेकिन इरान से ओकर नहीं गुजरती है यहाँ पर सी नंबर का उप्शन राइ अमेरिका के निमनलिकित में से किस देश से उकर मकर रेखा नहीं गुजरती है बताइए मकर रेखा दक्षणी अमेरिका के कौन से देश से उकर नहीं गुजरती है यहां पर इस प्रैसन का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए बॉल विया से उकर नहीं गुज है दोस्तों यह मकर रेखा तो यहां पर अपना इसमें सी नंबर का जो उप्षन है वो इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा या आपको इसमें याद रखना है आगे देखे एक सेट नंबर प्रेस ने करक रेखा तथा मकर रेखा के बीच का जो छितर है वो क्या कहलाता है इस इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है उसन कटी बंद कहलाता है वो यहां पर सी नंबर उप्षन बिल्कुल सही उसन कटी बंद आगे देखे डोल ड्रम्स दबाव चित्र निमनलिखित में से किन दो अक्सांसों के मद्दे इस्तित है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है पांच डिग्री उत्तर से पांच डिग्री दक्षिन के मद्दे दोस्तो ये डॉल ड्रम से रिखा इस्तित है तो यहाँ पर अपना इसमे ए नमबर उप्षन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा next 64 नमबर का प्रेस्ट निमनलिक्ट मेंसे कौन सा यूग्म सभी है कौन सा यूग्म अपना इसमें सही है वό अपने को यहाँ पर क्या करना है بتाना है देखिये दोस्तो यहाँ पे परदान, मद्यान, डेखा, रेखांस बिल्कुल सही है करकरे खा अकसांस बिल्कुल सही है भूमदे रे खा अकसांस यह भी बिल्कुल सही है यहाँ पे तीनों ही सही है दोस्तों इस प्रेस्टन का राइट आंसर हो जाएगा डी नमबर का उपसन बिल्कुल सही है या निकि यह सबी इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे के अकसांस के साथ साथ वर्सात आपमान और वनस्पती बदलती है बिल्कुल सही है दोस्तों अकसांस के साथ साथ सबसे बड़े दिन और सबसे छोटे दिन के बीच का अंतर बढ़ जाता है बिल्कुल सही है दोस्तों आगे देखें इंदरा इस्तल पॉइंट अकसांस के लग के बारे में निमनलिकित में से कौन से कथन सत्ते है अकसांस के बारे में निमनलिकित में से कौन से कथन सत्ते है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है बताना है देखें दोस्तों अकसांस के साथ-साथ वर्षा और तापमान और वनस्पती बदलती है तीक है दोस्तों बिल्कु कतनों पर अपने को यहांपर क्या करना है विचार करना है देखिए दोस्तों सागरों के उपर लगबग 30rd35 डिग्री उत्तर और दक्सिन ऑकसांस पर विद्जेमान दो कत्ती बंदों में से पर्टेक होर्स दोनों zwr नमर का प्रेचन है निम्नलिकित कत्न पर विचार कीजिए निमनलिकित कत्नों पर अपने को यहाँ पर क्या करना है विचार करना है बताना है इसमें कौन सा सही है देखिए दोस्तों इसमें देखिए विश्वत रेखा कुल तेरा देशों से उकर गुजरती है ये दोस्तों इसमें सारे के सारे हैं वो गलत दे रखे हैं इसको छोड़ दीजे इसको ठीक है आगे देखिए इसमें अपने को यहां पर बताना है निमनलिकित देशों में से कौन भूमदे रेखा पर अव से कमपाये जाता है अफ्रीका एक मात्र ऐसा महादेश है जहां विश्वत करक रेखा और मकर रेखा गुजरती है केन्या विश्वत रेखा पर इस्तित है जिस से जिसमें सर्वोचे सिकर हिमा छादित रहता है तो यहां पर अपने को ऐसते कथन बताना था तो इसमें कोई बिलकुल से उतर हो जाएगा इस प्रैसन का राइट अंसर डी नंबर उप्शन बिलकुल से उतर हो जाएगा 69 नंबर प्रैसन इसमें देखिए निम्ना लिकित देशों में से कोन भूम अध्यर इका पर अवस्तित है उपनें को यहां पर पताना है देखिए दोस्तों एक तो कोलंबिया और एक है दोस्तों इसमें केन्या कोलंबिया और केन्या ये दोनों भूमद्देरेखाप रवस्तित हैं तो यहां पर इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा दो और तीन यानि की बी नंबर का उप्शन बिल्कुल से उतर हो जा यहाँ पर उप्रोक्त में से किन किन से होकर मकर रेखा गुजरती है तो दोस्तों इन चारों से होकर मकर रेखा गुजरती है ओस्टेलिया नाभी विया ब्राजिल चिली तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर डी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देख तो इसमें बुमद्देरे का वरत है बिल्कुल सही है बुमद्देरे का पूरी पर्थवी को गेरे हुए है वै उसका समतल पर्थवी को दो बराबर अर्ध गोलों में बाटता है बिल्कुल सही है तो यहाँ पर ए और और दोनों सही है तता आर एके सही व्याक्या भी करता है यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा, नेक्श्ट आगे देखिए, बहतर नंबर का प्रेस्ट ने, कथन ए और कारणार देखिए, परत्वी पर एक इस्तान से बढ़ते हुए अकसांस वाले, दूसरे इस्तान पर किसी वस्तु का वजन गटता है, बिल्कुल सही है, करणार देखिए, परत्वी लदवक्स गुलाब है, तो दोस्तों बताएए कौन सा सही है इसमें, तो दोस्तों इसमें देखिए, इसमें माब को बताऊँ, तो दोस्तों देखिए इसमें पहला है वो परत्वी पर एक इस्तान से बढ़ते हुए अकसांस वाले दूसरे इस्तान पर किसी वस्तु का वजन गड़ता है ये गलत हो जाएगा ठीक है और यहां पर वजन बढ़ता है ठीक है और परत्वी लदवक्स गोलाब है बिल्कुल सह है तो यहां पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक गलत है किन्तु आर सही है तो यहां पर डी नंबर उप्सन बिल्कुल सही तेंतर नंबर का प्रस्थन इसमें देखिए परत्वी के उतरी दुर्व एवं दक्षनी दुर्व को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती ह तो दोस्तो क्या कहलाती है वो वो कहलाती है दोस्तो इसमें देशांतर रेखा कहलाती है यहां पर बी नंबर उप्सन बिल्कुल सही आगे देखिए निमनलिकित में से कौन सा कथन ऐसमें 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 आपर क्या करना है बताना है दोस्तो देखिए इसमें ऐसमें ऐसमें सीधा सा मैं आपको यहाँ पर बता दूँ देखिए दोस्तों देशांतर रेखाओं की कुल संक्या 180 है बिलकुल सही है दोस्तों देशांतर रेखाओं की कुल संक्या 180 है किसी भी इस्तान की ग्रिम विच रेखा से कौन ये दूरी को उस्तान का देशांतर का जाता है ये भी द इक्तम और दूरों पर सुनने होती है, बिल्कुल सही है, विस्वत रेखां पर देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी, 111.3 किलो मेटर होती है, बिल्कुल सही है, यहां पर B नंबर का जो अप्सन है, वो इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा, यह आपको इसमें याद रख गाएगा वो है चार मिनिट का अंतर होगा ठीक है एक देसांतर बराबर नमने से किसे मारग बनाना चाहिए बताइए एक किसी जहाज को सबसे कम समय में एक इस्तान से दूसरे इस्तान तक जाने के लिए निम्न में से किस मार्ग को बनाना चाहिए तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें दोस्तो देशांतर को ठीक है तो यहाँ पर अपना इसमें सी नंबर का उप्सन बिलकु सही आगे देखिये उबरे चितर पल नहीं कि किसी चेतर की विश्टरीत दरादली विश्यष्ताओं को दरशाने वाले परियापत विशुवत मान मानचितर कहते हैं यहां पर ए नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा उबरा मानचितर है आगे देखिए मानचितर पर समान दबाव छेतरों वाली रेखा को क्या का जाता है इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा वो है दोस्तों आइसो बोर कहते है ठीक है ए चितर बनाने की कला और विज्ञान को क्या का जाता है सही उतर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें मान्चितर कला कार्टोग्राफी यहाँ पर बी नमबर उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा नेक्स्ट आगे देखिए इसमें एक दूसरे से लंबवद अफ़ लंबवद उदरवादर एवं सहतीज रेखाऊं कि सरंकला के नेटवर को किस नाम से जाना जाता है इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा तो वो है दोस्तों बोगलिक समनवे ठीक है बोगलिक समनवे तो यहाँ पर अपना इसम का मानक समय निर्धारित करने का आदार होता है तो वो आदार किया है तो दोस्तों वो आदार है पर्दान मद्याहan रेखा यहां पर डी नमब्र ऑपशन बिल्कुल सही उतर हूँ आगे दिखे कौन सा याम्योतर है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तों मुख्य याम्योतर से किसी इस्तान की कोणी है दूरी बी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए अंतराष्टिये दिनांक रेखा कहां से उकर गुजरती है तो अंतराष्टिये पूरवी देशांतर पर ये श्तित है बी नंबर उप्शन बिल्कुल सही आगे देखिए जब 372 डिग्री पूरवी देशांतर पर मद्याहन हो तब प्रात आगे कि साड़े छह बजए किस देशांतर या अंस पर बजएंगे इसका बिलकुल सही उतर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें देखे जिरो डिग्री पूर्वी यामियोतर पर तो यहां पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सी नंबर का उप्शन बिलकुल स इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें पिछेतर डिग्री पूर्वी तो यहां पर अपना इसमें सही उतर हो जाएगा ए नंबर का उप्शन बिलकुल सही नेक्स्ट आगे देखे किसी एक सन निमनलिकित नगरों में से किस एक में गड़ी समय अन्य पर दो इस्तानों के बीच नियुनतम दूरी नहीं होती राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों परदान यहां में उतर पर तो यहां पर सी नंबर उप्शन बिलकुल सही नेक्स्ट निमनलिकित में से कौन साल जल डमरों मद्दे अंतराष्टे तितिरेखा के सरवादिक निकेट है इसका सही उतर हो जाएगा वो है बेरिंग जल डमरों मद्दे बी नंबर उप्शन बिलकुल सही नेक्स्ट है पिचानों नंबर प्रेस्ट ने यदि परत्वी के गुंडन की दिशा उतकरमित कर दी जाए तो जब अंतराष्टे तितिरेखा पर दो पर हो तो भा अबे डिगरी पस्टिम देशांतर पर इस्तानिय समय दस बजे सोमवार लिखा है यदि उसके जाज की गती वहीं है तो परत्वी के गुंडन की है जो परत्वी के गुंडन की है तो अंतराष्टे तितिरेका पर वहें किस इस्तानिय समय और दिन को पहुँचेगा यहाँ पर अपना इसमें राइट अंसर हो जाएगा वहें दोस्तों इसमें देखे दस बजे सोमवार को तो यहाँ पर अपना बी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा ठीक है दस बजे सोमवार को पूचेगा आगे देखिए अंतराष्टिये दिनांक रेखा की से क्या करना है सुमेलित करना है विश्वत रेखा यह दोस्तों जिरो डिगरी अकसांस को कहते हैं करक रेखा साड़े तेश डिगरी उतरी अकसांस को कहते हैं यह करक रेखा ठीक है और देखिए मकर रेखा यह कहते हैं दोस्तों साड़े तेश डिगरी दक्षनी अकसांस को कहते हैं ठीक है और दोस्तो ग्रेन विच रेखा है ये दोस्तो जीरियो डिग्री देसांतर को कहते हैं तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा चार एक दो तीन चार एक दो Dublin और दोस्तों यहां पर है लिस्बन ठीक है तो यहां पर अपना Right आंसर क्या हो जाएगा वह नहीं है एक दो और चार इसमें सभी है एक दो और चार यानि किसी नंबर का जो और अप्शन है वह इसका बिलकुल सभी उत्र हो जाएगा इसमें ठीक है आगे देखिए सो नमबर का प्रेस ने पर्दान या में उतर गुजरती है तो दोस्तों ये कहां से होकर गुजरती है तो दोस्तों ये तो आप सबी को पता होगा अलजेरिया और फ्रांस से होकर गुजरती है नाइजेरिया और पूर्टगाली इसमें गलत दे रखा है तो यहाँ पर अपना इसमें राइट अंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें एक और दो इसमें क्या है सही है ए नमबर का जो उप्षन है वो इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा तो दोस्तों यह मैंने आज आज आपको विस्वक के बुगोल में पहला चेप्टर अकसांस्वा देसांतर से समंदित यह प्रेस्न करवाए है प्रेस्न आपको कैसे लगे कमेंट में जरूर बताएं और अगर आपने पिछली कलासे नहीं देखिए तो आप पले लिश्ट में जाएए वहाँ पे आपको अलग-अलग फोल्डर मिल जाएंगे तो आप वहाँ जाके पिछली कलासे भी जरूर देखें और अरद्धारस अकेडमी के यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकन को दबाएं वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में सेयर जरूर करें मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में जैहिन जैभारत